एलो फ्रेंड्स आज हम आपके साथ में बिलकुल ट्रडिशनल स्टाइल लिट्टी चोखा की रेसिपी शेयर करने जा रहे हैं और कहीं कहीं पर लिट्टी को बाटी भी कहते हैं तो चलिए लिट्टी चोखा बनाना शुरू करते हैं लेकिन उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज वीडियो को बिलकुल भी इसकिप मत कीजिएगा लिट्टी चोखा बनाने के लिए सबसे पहले हम चोखा तयार करेंगे चोखा बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक बड़ा बैगन लिया है ये लगपर 200 ग्राम के करीब बैगन है और अब हम इस बैगन को कट करने से एक फाइदा यह होता है कि हमें यह पता चल जाता है कि बैगन के अंदर किड़े लगे हैं कि नहीं और आप खुदी देखिये कि बैगन में एक भी कीड़े नहीं है और अब हम इस बैगन को लंबे-लंबे slices में cut कर लेंगे slices बहुत मुटी नहीं होनी चाहिए बैगन को cut करने के बाद अब हम बैगन और टमाटर को पहले अच्छे से दो-तीन पानी से wash कर लेंगे और हमने यहाँ पर टमाटर लगभग चार से पांच लिये हैं बैगन और टमाटर को अच्छे से वाश करने के बाद अब हम एक कुकर लेंगे और इस कुकर में हम ये बैगन डाल देंगे नीचे हम बैगन रख देंगे और बैगन के उपर हम सारे टमाटर रख देंगे टमाटर को रखने से पहले हम टमाटर में चाकू से एक कट लगाएंगे कुछ इस तरीके से ये देखिए ये हमने टमाटर के उपरी हिस्से पर इस तरीके से चाकू से कट लगा दिया है यानि क्रॉस का निसान बना दिया और इसी तरह हम सारे टमाटर में क्रॉस लगाते हुए टमाटर को रखते जाएंगे टमाटर को रखने के बाद अब हम इसमें डालेंगे लगभग 20 स्पून या थोड़ा सा नमक नमक डालने के बाद अब हम इसमें डालेंगे कुछ लैसुन की कलिया ये देखिए हमने यहाँ पर 6-7 लैसुन की कलिया ली हैं जिनें हमने पील आउट कर लिया है और लैसुन की कलिया डालने के बाद अब हम इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं डालेंगे बलकि कुकर को बंद कर देंगे और बंद करने के बाद कुकर को गैस पर रख देंगे हमने यहाँ पर पानी का बिल्कुल भी यूज इसलिए नहीं किया है क्यूंकि हमने इसमें नमक डाला है और जब हम किसी भी सबजी में नमक डालते हैं तो वो सबजियां अपना पानी छोड़ने लगती हैं इस पानी में बैगन और टमाटर अच्छे से बॉयल हो जाएंगे हमें एकस्ट्रा पानी डालने की जरूरत नहीं है लेकिन हमें यहाँ पर एक चीज का विशेज ध्यान रखना है कि हमें बैगन ओर टमाटर को तब तक पकाना है जब तक कि बैगन और टमाटर में हाई फ्लेम पर एक सीटी नहीं आ जाती और ये देखे कुकर में एक सीटी आ गई है और अब हम गैस को आफ कर देंगे और कुकर का प्रेशर हम तब तक नहीं निकालेंगे जब तक कि कुकर अपने आप ठंडा नहीं हो जाता एक बार फिर से हम आपको बताना चाहते हैं कि कुकर में हमें केवल एक सीटी लगानी है उससे जादा सीटी हमें नहीं लगानी है क्योंकि हमने इन सबजियों को बॉयल करने के लिए पानी का बिल्कुल भी यूज नहीं किया है तो जब तक कुकर ठंडा हो रहा है चलिए हम बाटी या लिटी के लिए आठा लगाने के लिए हमने यहाँ पर लगबग 3-4 कटोड़ी केहू का आठा लिया है आपको जिस मात्रा में बाटी बनानी हो आप उस मात्रा में आठा ले सकते हैं और अब हम इस आठे में डालेंगे थोडा सा मोयन मोयन देने के लिए हमने यहाँ पर refine oil का use किया है आप refine oil की जगे देसी घी का भी use कर सकते हैं और हमने यहाँ पर लगबग 2 tablespoon refine oil का use किया है refine oil आटे में डालने के बाद अब हम आटे को रब करते हुए refine oil को आटे में अच्छे से mix कर देंगे बाटी बनाने के लिए आटे में हलका सा ही मोयन दिया जाता है और हलका सा मोयन इसलिए दिया जाता है ताकि जो हम बाटी बना कर तयार करें वो बाटी सौफ्ट बने और ये देखिए हमने refine doughl को आटे में अच्छे से mix कर दिया है और मोयन भी बहुत ज़ादा नहीं है क्योंकि देखिए आटा बिलकुल भी बंध नहीं रहा है बस हमें इतना ही मोयन देना है आटे में बहुत ज़ादा मोयन हमें नहीं देना है और अब हम आटे में थोड़ा थोड़ा पानी एड़ करते जाएंगे और आटे का एक सेमी हार्डो बना लेंगे और ये देखिए हमने आटे का एक सेमी हार्डो बना कर तयार कर लिया है देखिए आटा ना बहुत जादा टाइट है और ना बहुत जादा लूज है और अब हम आटे को कम से कम आधे घंटे के लिए धककर रख देंगे रेस्ट पर तो जब तक 2 रेस्ट पर रखा हुआ है चलिए हम आगे की तैयारी कर लेते हैं और ये देखे कुकर ठंडा हो चुका है और अब हम कुकर को खूल कर चेक करेंगे कि जो हमने सबजियां boil के लिए रखी थी वो पग गई हैं कि नहीं और अगर आपको दिख रहा हो तो देखिए सबजियों में हमने पानी नहीं डाला था लेकिन फिर भी सबजियों ने जो अपना पानी छोड़ा है उसकी मात्रा पर्याप्त है और अब हम आपको दिखाते हैं निकाल कर कि ये बैगन पग गया है कि नहीं ये देखिए ये देखिए देखने से पता चल रहा है कि बैगन बहुत अच्छे से boil हो चुका है और अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसी तरह हम सारे बैगन और टमाटर को एक प्लेट में निकाल लेंगे हम आपको टमाटर भी दिखा देते हैं ये देखिए टमाटर भी अच्छे से पग गया है और टमाटर की इसकिन भी देखिए आसानी से निकल जा रही है तो चलिए अब हम ये बैगन टमाटर और लहसुन को एक प्लेट में निकाल लेते हैं एक प्लेट में बैगन टमाटर और लहसुन को निकालने के बाद अब हम बैगन को पील आउट करेंगे और देखिए बैगन की भी इसकिन कितनी आसानी से निकल जा रही है इसी तरह हम सारे बैगन और टमाटर को पील आउट कर लेंगे आप चाहें तो बैगन को एक स्टेनर में भी निकाल सकते हैं ताकि बैगन में अगर थोड़ा बहुत पानी रह गया हो तो वो स्टेनर की मदद से निकल जाए और ये देखिए हमने बैगन और टमाटर को अच्छे से पील आउट कर लिया है और आब हम इने थंडा होने के ये हम बाटी के लिए इस्टफिंग तयार कर लेते हैं हमने सत्तु यानि भुने हुए चने का आटा नहीं लिया है बलकि आज हमने यहां पर लिया है बेशन और ये बेसन लगभक 200 parcel है और अब हम इस बेशन को अच्छे से रखले बुनेंगे तो बेशन को भुनने के लिए मैंने कडाई को गेस पर रख दिया है ताकि कडाई गरम हो सके ये दिखे कड़ाई अच्छे से गरम हो गई है और अब हम इसमें डाल देंगे ये सारा बेसन बेसन डालने के बाद अब हम इसमें डालेंगे लगभग 2 टेबले स्पून मस्टर्ड ओयल बेसन को भुनने में मस्टर्ड ओयल का ही यूज कीजिएगा आप चाहें तो इसमें मस्टर्ड ओयल की जगह पर देसी गी का भी यूज कर सकते हैं और अब हम बेसन को तब तक भुनेंगे जब तक की बेसन का कलर चेंज नहीं हो जाता और बेसन से एक हलकी सी खुश्बू नहीं आने लगती साथ ही बेसन को हम लो फ्लेम पर ही भुनेंगे ताकि बेसन अच्छे से भुन जाए अगर बेसन अच्छे से नहीं भुनेगा तो वो मुमें चिपकने लगेगा इसलिए हमें लो फ्लेम पर बेसन को बहुत अच्छे से भुनना है आज हमने सत्तू की जगर पर बेसन का यूज इसलिए किया है कि अगर आप इंस्टेंट बाटी बनाना चाहें और आपके पास घर पर सत्तू अबलेबल नहीं है तो आप बेसन से भी बाटी बना सकते हैं और बेसन से बनी हुई बाटी भी बहुत टेस्टी बनती है बिलकुल स पत्तो वाला टेस्ट ही आएगा बेसन में और ये देखे बेसन अच्छे से भुन गया है और बेसन का कलर भी चेंज हो गया है और साथ ही बेसन से हल्की सी खुश्बूवी आने लगी है बस इसी स्टेज पर हम गैस को आफ कर देंगे और बेसन को एक बोल में निकाल लेंगे और बेसन को ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे और ये देखे बेसन अच्छे से ठंडा हो चुका है और अब हम इस बेसन में मिलाएंगे थोड़ी सी अजवाइन और अजवाइन को हम हाथों से रब करके ही बेसन में मिलाएंगे साथ ही इसमें मिलाएंगे थोड़ा सा का अला नमक डालने के बाद अब हम इसमें मिलाएंगे चौप की हुई टेस्ट के कोडिंग ग्रीन चिली डालने के बाद अब हम इसमें डालेंगे चौप किया हुआ प्याज हमने यहां पे दो से तीन प्याज को छोटा छोटा चौप कर लिया है और अब हम इसमें आधा करश किया हुआ लैसुन हमे चार क्लिओं को और उससे मिलारेंगे लिदा नेके बाद अब हम Saale Stern कटैस्चिंटीक लाँजी साथ ही इस्टफिंग को चटपटा बनाने के लिए हमस्में मिलाएंगे अगर आपके पास अमचून पाउडर नहीं है तो आप इसकी जगे पे लेमन जूस का भी यूस कर सकते हैं साथ ही इसमें डालेंगे खूब सारा चौप किया हुआ हरा धनिया अगर आप स्टफिंग को और भी टेस्टी बनाना चाते हैं तो आप इसमें कोई भी अचार का मसाला डाल सकते हैं साथ ही इसमें डालेंगे ग्रेट की हुई अद्रक लगभग हाफ टी स्पून अधरक डालने के बाद अब हम इसमें डालेंगे टेस्ट के कोडिंग नमक नमक डालने के बाद अब हम इन सभी इंग्रीडियंट को अच्छे से मिक्स कर देंगे पर ये देखें फाइनली हमारी स्टफिंग भी बनकर तयार हो गई है स्टफिंग तयार करने के बाद चलिए अब हम चोखा तयार कर लेते हैं चोखा तयार करने के लिए हमने बैगान लहसुन और टमाटर को पील आउट करके रखा था उन सभी को हम एक मिक्सिंग बोल में डाल देंगे टमाटर, बैगन और लहसुन को एक मिक्सिंग बोल में डालने के बाद अब हम इसमें डालेंगे बॉयल के हुए आलू हमने यहाँ पर आलू को लगभग एक घंटा पहले ही बॉयल करके रख लिया था ताकि आलू में जो एक्स्ट्रा पानी है वो सूख जाए चोखा बनाने के लिए बैगन आलू और टमाटर की मात्रा को आप अपने अनुसार घटा बढ़ा भी सकते हैं आलू को क्रश करके डालने के बाद अब हम इन सभी को पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे आलू बैगन टमाटर को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे ग्रेट की हुई अद्रक लगभग हाफ टेबले स्पून साथी इसमें डालेंगे टेस्ट के कॉर्डिंग चॉप की हुई ग्रीन चिली ग्रीन चिली डालने के बाद अब हम इसमें डालेंगे चौप किया हुआ प्याज और आप प्याज नहीं खाते हैं तो आप लहसुन और प्याज को इसकिप भी कर सकते हैं आथी इसमें डालेंगे टेस्ट के कॉर्डिंग नमक नमक डालने के बाद अब हम इसमें डालेंगे खुप सारा चौप किया हुआ हरा धनिया हरा धनिया डालने के बाद अब हम इन सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे सबी इंग्रीडियंट को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे एक खास चीज और वो है मस्टर्ड ओयल हम इसमें लगभग 2 टेबले स्पून कच्चा मस्टर्ड ओयल डालेंगे आप चाहें तो मस्टर्ड ओयल को पहले अच्छे से बॉयल कर लीजे जब तक उसमें धुआ नहीं निकलने लगता और उसके बाद मस्टर्ड ओयल को ठंडा कर लीजे और उसके बाद उसे चोखा में डाल सकते हैं लेकिन कच्चा मस्टरड ओल डालने से चोखा का टेस्ट कई गुना बढ़ जाता है और अगर आपको चोखा चटपटा कम लगे तो आप इसमें थोड़ा सा लेमन जूस भी डाल सकते हैं हम यहाँ पर लेमन जूस का यूस नहीं कर रहें क्योंकि हमने जो टमाटर का यूस किय है वो काफी खटे हैं और यह दिखिए फाइनली हमारा चोखा बनकर भी तयार हो गया है तो चलिए ट्रेडिशनल स्टाइल बाटी बनाना शुरू करते हैं बाटी बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक लोहे का तसला लिया है और इस तसले में हम डालेंगे गोबर की कंडी कं तोड़क तोड़कर छोटा करके एक के ऊपर एक लगाते जाएंगे कुछ इस तरीके से तो आज बाटी मेरी मदर इनलो बनाएंगी और मेरी मदर इनलो खाना बहुँद टेस्टी बनाती है तो यह देखिए उन्होंने बाटी बनाने के लिए कंडे तयार कर लिए हैं और अ अब हम इसे जलने देंगे तब तक जब तक इसमें यह आग निकल रही है जब आग निकलना बंद हो जाएगी तब यह कंडे बाटी के लिए तयार हो जाएंगे तो जब तक कंडे बाटी के लिए तयार हो रहे हैं चलिए हम बाटी बनाकर तयार कर लेते हैं बाटी बनाने क छोटी छोटी लोईयां हम कट कर लेंगे कट करने के बाद हम लोई का लड़ू बनाएंगे और उसके बाद उंगली और अंगूठे से दबाते हुए लोई को बढ़ाएंगे और एक कटोरी का शेप देंगे कुछ इस तरीके से लोई को कटोरी का शेप देने के बाद अब हम भरेंगे लोई के हिसाब से स्टाफिंग और स्टाफिंग भरने के बाद हम लोई को बन कर लेंगे यह देखे इस तरीके से और फिर उसे लड़ू बनाएंगे और लड़ू बनाने के बाद उसे हम हलका सप्रस करके रख देंगे यह देखे हमारी पहली बाटी बनकर तयार हो और इसी तरह हम सारी बाटी बना कर तयार कर लेंगे चलिए एक बाटी हम और बना कर दिखाते हैं यह देखिए लोई को हमने कटोरी का शेप दे दिया है और कटोरी का शेप देने के बाद हमने फिर से इस लोई में स्टफिंग भर दी है साफिंग भरने के बाद हमने लोई को चारो तरब से अच्छे से बंद कर दिया है बंद करने के बाद हमने लड़ू बना कर हलका सा प्रस कर दिया और ये दूसरी बाटी बन कर भी तयार हो गई और इसी तरह हम सारी बाटी बना कर तयार कर लेंगे और ये देखे कंडे कितने अच्छे से जल रहे हैं और जब इन कंडों से ये आग की लौ निकलना बंद हो जाएगी तब ये कंडे बाटी बनाने के लिए तयार हो जाएंगे और ये देखिए कंडों से आग किलो धीरे-धीरे कम होने लगी है और साथ ही हमने सारी बाटियां भी बना कर तयार कर ली है और ये देखिए कंडों से आग की लो निकलना बिल्कुल कम हो गई है और कंडों में आग बनी हुई है बस थोड़ा सा कंडों को हम तोड़ देंगे और हलका सा उन्हें फैला देंगे बहुत जादा नहीं फैलाएंगे नहीं तो कंडों से आग खतम हो जाएगी और अब हम इस बाटी रखी थी उन्हें हम पलट देंगे और इसी तरह हम पलटते हुए सभी बाटियों को पका लेंगे और बाटी को हमें तब तक पकाना है जब तक की बाटी हलकी सी हार्ड नहीं हो जाती और बाटी का कलर चेंज नहीं हो जाता अगर आपने कंडों की आग ज्यादा बनाई है तो आप इन बाटियों को उपर से ढख भी सकते हैं इन कंडों की आग से लेकिन ध्यान रखिएगा इन्हें हमें बीच बीच में पलटते रहना है ताकि बाटी जले नहीं तुकि हमारे पास कंडे जलाने के लिए इसपेस कम है इसलिए हमने यहाँ पर कंडों की आग कम मात्रा में बनाई है इसलिए हम बाटी को खुला पका रहे हैं और अब हम एक न्यूस पेपर की मदद से इन कंडों की आग को हवा देंगे ताकि आग जल्दी से खतम ना हो और यह देखिए बाटियां अच्छे से पक गई हैं और इनका कलर भी चेंज हो गया है और जो बाटी अभी नहीं पकी है उन्हें हम इसी तरह पलटते हुए पका लेंगे और बाकी पकी हुई बाटियों को एक एक करके कंडों से बाहर निकाल कर एक प्लेट में रख लेंग और यह देखिए हमने कुछ बाटियों को प्लेट में निकाल लिया है और इसी तरह हम सारी बाटी पका करके प्लेट में निकाल लेंगे तो चलिए जब तक और बाटी पक रही है हम इन बाटीयों को सर्फ करने से पहले हम इन बाटीयों को एक साफ कपड़े से पहले कितनी सुन्दर बाटी दिख रही है चलिए अब हम इने सफ करते हैं यह देखिए फाइनली बाटी चोखा बनकर तयार हो गया है बाटी को सफ करने के लिए हम बाटी के बीच में एक छोटा सा होल कर देंगे और इस होल में हम भरेंगे खूप सारा देसी घी बहुत से लोग तो आप चाहे तो बाटी को घी में डुबो कर सर्फ कीजिए या आप चाहे तो बाटी में उपर से घी डालकर बाटी को सर्फ कीजिए आप लोगों को हमारी यह ट्रेडिशनल इस्टाइल बाटी और इंस्टेंट चोखा की रेसेपी कैसी लगी हमें कॉमेंट करके जरूर पताईएगा और इस रेसेपी को एक बार अपने घर पर जरूर ट्राइ कीजिएगा तो आप लोगों को हमारी यह ट्रेडिशनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और नौटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को जरूर प्रस कीजिएगा ताकि हमारे आने वाले वीडिय आप तक सबसे पहले पहुंच सके अगर आपको जानना है कि दाल बाटी चूर्मा कैसे बनाया जाता है तो उसका वीडियो मैंने पहले ही अपने चैनल पर अप्लोड कर दिया है जिसका लिंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी आप वहां से देख सकते हैं और उस वीडियो में मैंने तीन आसान तरीके से बाटी को बनाना बताया है तो प्लीज उस वीडियो को जरूर देखिएगा तो चलिए अब हम आपसे मिलते हैं अपनी अगली रेसेपी में तब तक के लिए बाई बाई एंड टेक केर